हेलो बच्चों, let's start the question. देखिए क्वेश्चन में हमसे कहा जा रहा है the cable of a uniformly loaded suspension bridge hangs in form of a parabola. The roadway which is horizontal and 100 metre long is supported by vertical wires attached to the cable. The longest wire being 30 meter and the shortest being 6 meter. Find the length of the supporting wire attached to the roadway 18 meter from the middle. अब देखिए इसको ग्राफिकली रिप्रेजेंट करते हैं। तो फिर ये हमारा वाई एक्सिस है और ये हमारा एक्स एक्सिस है। अब देखिए केबल है जो कि इन फॉर्म ऑफ parabola है। तो हम लोग केबल को कुछ ऐसे बना देते हैं। ये हमारा पैराबोलिक केबल है। अब देखिए एक रोडवे है जो कि 100 मीटर लॉन्ग है, तो ये हमारा रोडवे बन जाएगा जो कि 100 मीटर लॉन्ग है। ये हमारा रोडवे है। अब देखिए क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि ये roadway is supported by ropes, ऐसे ये वायर से सपोर्टेड है ऐसे, और रोड का जो लेंथ गिवन है हम लोगों को वो वाला गिवन है 100 मीटर्स, ये वाला है 100 मीटर्स। अब देखिए अगर ये पूरा लेंथ 100 मीटर्स है तो इसका आधा क्या हो जाएगा, इसका आधा जो होगा ये वाला part, this will be 50 metres. अब देखिए बोला जा रहा है कि जो लॉन्गेस्ट वायर है वो 30 मीटर का है, तो फिर यहाँ पर लॉन्गेस्ट वायर ये वाला है, इसका लेंथ हमारा गिवन है 30 मीटर्स, और जो शॉर्टेस्ट रोप है उसका लेंथ गिवन है 6 मीटर। तो हमारा जो शॉर्टेस्ट रोप है वो ये वाला है जिसका लेंथ गिवन है हमें 6 मीटर्स। अब देखिए क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि 18 मीटर दूरी पे, यहाँ से 18 मीटर दूरी पे जो वायर है उसका लेंथ क्या होगा। तो हम लोग मान लेते हैं ये वायर का लेंथ है हमारे पास डी। तो फिर देखिए अगर पूरा हमारा डी है तो ये वाला पोर्शन का लेंथ कितना होगा, ये वाला पोर्शन जो होगा हमारे पास ये वाला हो जाएगा डी माइनस शॉर्टेस्ट रोप का लेंथ जो कि हो जाएगा 6, ये हो जाएगा मेरा डी माइनस 6, ये वाला हो जाएगा हमारे ये वाला पोर्शन का लेंथ। अब देखिए ये वाला पॉइंट का कोऑर्डिनेट्स फिर क्या होगा, देखिए यहाँ से ये 18 मीटर्स की दूरी पे है, ये वाला 18 मीटर्स की दूरी पे है, और ये वाला, तो फिर इसका एक्स कोऑर्डिनेट जो होगा उसका हो जाएगा 18, और देखिए इसका जो वाई कोऑर्डिनेट होगा वो क्या हो जाएगा डी माइनस सिक्स, ये वाला हो जाएगा। अब देखिए ये पॉइंट को हम लोग ए बोलते हैं और ये पॉइंट को हम लोग बी बोलते हैं, ये वाला बी। अब देखिए बी का कोऑर्डिनेट्स क्या होगा, देखिए इसका एक्स कोऑर्डिनेट हो जाएगा 50 और ये वाला लेंथ क्या होगा वाई कोऑर्डिनेट। अब देखिए पूरा लेंथ 30 है तो फिर ये वाला लेंथ क्या हो जाएगा, ये वाला लेंथ हो जाएगा 30 माइनस सिक्स, तो फिर ये वाला लेंथ हमारे पास हो जाएगा 30 माइनस सिक्स जो कि होगा 24। तो फिर देखिए इसका एक्स कोऑर्डिनेट तो हो जाएगा 50 और वाई कोऑर्डिनेट हो जाएगा 24। अब देखिए parabola का इक्वेशन हम लोग कैसे लिख सकते हैं, ये एक अपवर्ड parabola है तो फिर इसका इक्वेशन हम लोग बोल सकते हैं x square is equal to four a y. अब देखिए पॉइंट fifty comma twenty four lies on the parabola. अब देखिए अगर ये पॉइंट parabola पर लाई कर रहा है तो फिर ये इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा, तो फिर हम लोग एक्स और वाई का वैल्यू सब्सटीट्यूट करते हैं। एक्स का वैल्यू हमारे पास क्या था 50, तो फिर ये हो जाएगा 50 का square is equal to four into A into Y का वैल्यू था हमारे पास 24। फिर यहाँ से देखिए 50 का स्क्वायर हो जाएगा 2500 इज इक्वल टू हो जाएगा 4 इंटू ए इंटू 24। अब देखिए यहाँ से हम लोग क्या बोल सकते हैं, 2500 divided by 4 into 24 is equal to A, और 24 इंटू 4 क्या हो जाता है 96। यहाँ से हमें ए का वैल्यू मिल जाएगा 2500 डिवाइडेड बाई 96। ये हमारा ए का वैल्यू आ गया। तो फिर देखिए हमारा जो parabola का इक्वेशन आएगा वो क्या आएगा, जो हमारा parabola का इक्वेशन आएगा वो होगा x square is equal to four into A का वैल्यू हमारे पास 2500 डिवाइडेड बाई 96 इंटू वाई। अब देखिए 4 से कैंसिल आउट करते हैं, फोर वन ज़ा four, four into twenty four. This will imply जो इक्वेशन आया हमारे पास वो हो जाएगा x square is equal to 2500 divided by twenty four y. अब देखिए यहाँ से हम लोग बोल सकते हैं पॉइंट, यहाँ से देख लेते हैं ये वाला पॉइंट जो था हमारे पास A eighteen comma D minus six वो भी सेटिस्फाई करेगा इक्वेशन को, तो ये क्या होगा point eighteen comma D minus six also lies on parabola. तो फिर ये वाला पॉइंट भी इक्वेशन को सेटिस्फाई करना चाहिए, ये वाला इक्वेशन को, इसको हम लोग 1 नाम दे देते हैं, इसको सेटिस्फाई करना चाहिए। तो फिर क्या होगा, यहाँ से 18 का स्क्वायर, एक्स का जगह 18 आ गया, is equal to one two five zero zero, ये हो जाएगा 2500 डिवाइडेड बाई 24 इंटू वाई का वैल्यू हमारे पास डी माइनस सिक्स। यहाँ से देखिए क्या आएगा, d minus six is equal to eighteen into eighteen into twenty four divided by two five zero zero. यहाँ से हमारा डी माइनस सिक्स का वैल्यू आ जाएगा 3.11। This will imply d is equal to six plus three point one one, और हम लोग बोल सकते हैं d का वैल्यू आ जाएगा 9.11 metres. So this will be our final answer. यही हमारा वो रोप का लेंथ होगा जो 18 मीटर दूरी पर है। Hope you understood the question well. Thank you.